नमस्कार, ये है cricket वाली बात। मैं हूं तुषार उप्रेती। तो cricket जगत की ओर से आ रही है breaking news. एक तरफ भारतीय टीम का ऐलान हो चुका है दक्षिण अफ्रीका के दौरे के लिए, दूसरी ओर सीनियर सिलेक्शन कमेटी जो है उसने ये डिसाइड कर लिया है कि rohit sharma ही अब वनडे टीम की कप्तानी की कमान भी संभालेंगे और इसके अलावा टी ट्वेंटी के कप्तान भी होंगे। ऐसा पहले से अटकलें लगाई जा रही थी जब rohit sharma को टी ट्वेंटी का कप्तान बनाया गया था और virat kohli जिन्होंने अपनी कप्तानी छोड़ दी थी इस विश्व कप के बाद, टी ट्वेंटी विश्व कप की मैं बात कर रहा हूं, तब से ये अटकलें लगाई जा रही थी कि जिस तरह का लचर प्रदर्शन भारत का आईसीसी ट्रॉफीज में रहा है उसको देखते हुए आने वाले निकट भविष्य के लिए यह फैसला किया जा सकता है कि white ball का एक कप्तान हो और रेड बॉल का एक कप्तान हो, यानी कि white ball cricket की पूरी कमान अब rohit sharma के हाथ में होगी। तो ये है इस समय की ब्रेकिंग खबर और इसकी जानकारी ट्विटर पर bcci ने अपने ट्विटर अकाउंट से दे दी है। ये खबर जल्द से जल्द पहुंच जाएगी। इसका मतलब ये भी होता है कि दक्षिण अफ्रीका के साथ जो वनडे मैच खेले जाएंगे उसकी कमान भी rohit sharma के हाथ में हो सकती है या होगी, मुझे तो लगता है बिल्कुल होगी और होनी भी चाहिए और उस टीम की घोषणा भी जल्दी होगी। लेकिन फिलहाल ये इस समय की सबसे बड़ी खबर cricket की तरफ से जो आ रही है वो यही है कि rohit sharma अब होंगे ओडीआई के भी कप्तान, टी ट्वेंटी कप्तान तो वो पहले ही बन चुके हैं। यानी कि भारतीय cricket का चक्का एक बार फिर से घूम रहा है और अब ये देखना है कि रोहित की कप्तानी में कैसा प्रदर्शन करती है भारतीय टीम। कोच राहुल द्रविड़ के आने के बाद से बदलाव जो हैं वो चल रहे हैं और कुछ हद तक भारत के फेवर में भी गए हैं। भारत ने एक तरफ न्यूजीलैंड को टी ट्वेंटी श्रृंखला में पटका है, दूसरी बार, अ, टेस्ट श्रृंखला में भी भारत ने जीत हासिल की है। तो एक तरह से कहीं ना कहीं सबसे बड़ी खबर बदलावों का ये पूरा दौर है भारतीय cricket team के लिए। तो ये है cricket वाली बात और ये थी एक छोटी सी ब्रेकिंग और मैं हूं तुषार उप्रेती। जुड़े रहिए इस चैनल के साथ और देखते रहिए कुछ नई नई मनोरंजक हमारे वीडियोस। धन्यवाद।